हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। आज के इस वीडियो सेशन में हम देखने वाले हैं ट्रांसमिशन मीडिया के बारे में, कितने टाइप्स के होते हैं और उनके भी आगे फर्दर बाइफर्केशंस होती है, उन सभी को आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आइए समझते हैं कि what is transmission media. Transmission media is a communication channel that carries information from sender to receiver. Transmission जो मीडिया है वो एक तरह का कम्युनिकेशन चैनल है जो कैरी करता है information from sender to receiver. Transmission media behave करता है एज अ कम्युनिकेशन चैनल। अब कम्युनिकेशन चैनल आपका वायर्ड भी हो सकता है और वायरलेस भी हो सकता है। अगर हम वायर्ड की बात करें तो इसमें एग्जांपल्स आ जाएंगे आपके, जैसे आपने देखा होगा टीवी की जो केबल की वायर रहती है वो आपकी कैसी रहती है, वायर्ड। और वहीं अगर हम बात करें ऑप्टिक फाइबर की, ऑप्टिकल फाइबर की भी एक वायर रहती है, तो ये भी आपका एक तरह का क्या है, कम्युनिकेशन चैनल। और वहीं अगर बात करें वायरलेस की तो इसमें अलग-अलग फ्रिक्वेंसीज़ की जो वेव्स रहती है, जैसे आपकी रेडियो वेव्स होगी, इंफ्रारेड होगी या माइक्रोवेव होगी, ये सारी की सारी आपकी कैसी है, wireless communication channels. Transmission media आपको क्लियर हुआ। अब इसमें हम देखते हैं कि ट्रांसमिशन मीडिया को हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, one is guided media and another one is unguided media. जो गाइडेड मीडिया है उसके फर्दर तीन पार्ट्स होते हैं, वन इज़ कोएक्सियल, फिर है फाइबर ऑप्टिक्स और फिर है ट्विस्टेड। इनको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। अभी के लिए बस आप एक माइंड में इमेज बना लीजिए कि गाइडेड मीडिया के अंदर आपके कौन से आते हैं, कोएक्सियल, फाइबर और ट्विस्टेड। और अनगाइडेड में आते हैं आपके रेडियो वेव्स, माइक्रोवेव्स और इंफ्रारेड। इनको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, पर आज की जो वीडियो है वो हमारी सिर्फ गाइडेड मीडिया बेस्ड रहेगी। तो आइए सबसे पहले डिस्कस करते हैं गाइडेड मीडिया को। इसका एक और नाम है जिसको हम बोलते हैं वायर्ड। इसका एक और भी नाम है बाउंड मीडिया। तो बाउंड मीडिया भी इसको बोला जाता है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। सबसे पहले बात करते हैं कि ये होता क्या है। गाइडेड मीडिया हम किसे कहेंगे, जब आपका जो मीडियम है वो कैसा है, फिजिकल, यानी कि जिसको आप टच कर सकते हैं, जैसे आपके वायर हो गया, तो अगर हम वायर्स के थ्रू जो है सिग्नल्स को ट्रांसमिट करते हैं तो वो आपका कैसा मीडिया माना जाएगा, गाइडेड। तो गाइडेड में आपको याद रखना है सिंपल कि आपका मीडियम कैसा रहेगा, फिजिकल, जिसको आप टच कर सकते हैं। तो गाइडेड मीडिया में सबसे पहले हम बात करें हैं twisted pair की। तो twisted pair क्या होता है आपका, it is a physical media जो कि बना होता है आपका pair of cables twisted with each other. जैसा आप इस इमेज में देख पा रहे हैं, यहाँ पर आपके पास क्या है, अगर आप इस वाली पोर्शन को देखेंगे तो यहाँ पर क्या है आपका पेयर ऑफ केबल्स, आपको पेयर देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर अगर बात करेंगे ऑरेंज कलर में, यहाँ पर भी आपको पेयर देखने को मिल रहा है, यहाँ पर भी आपको पेयर देखने को मिल रहा है। और ये जो पेयर है ये आपका कैसा है, ट्विस्टेड फॉर्म। ट्विस्टेड फॉर्म आपकी कैसी रहती है, जैसे आपका डीएनए लाइक स्ट्रक्चर होता है, इस तरह से ट्विस्ट रहती है आपकी केबल्स में। तो यहाँ पर आपकी मेन केबल होती है और इस केबल के अंदर आपके ट्विस्टेड केबल्स प्रेजेंट रहती है। यहाँ पर हम एक टर्म को समझेंगे, क्रॉस टॉक।
बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको ध्यान से समझना। देखिए दो वायर्स को हम यहाँ पर लेके चल रहे हैं, ये मैं लिख देता हूँ वायर वन, इसको आप सपोज करना कि ये आपकी क्या है, वायर्स, इसको मैं यहाँ पे ले रहा हूँ वायर टू। हम इमेजिन कर रहे हैं कि हम इस वायर में क्या दे रहे हैं, करंट। तो जैसे ही हमने यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी दी, या इलेक्ट्रिसिटी कह लीजिए या फिर सिग्नल्स कह लीजिए, हमने इलेक्ट्रिसिटी और सिग्नल्स इन दोनों वायर्स में दी। जैसे ही हमने इलेक्ट्रिसिटी इस फर्स्ट वायर में दी, इस वायर के अराउंड क्या हो जाएगा, एक, एक मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर जनरेट हो जाएगी। सेम केस हो जाएगा आपका वायर टू में भी, यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर डेवलप हो जाएगी। अब अगर मैं इन वायर का जो डिस्टेंस है उसको कम कर लेता हूँ तो इसकी मैग्नेटिक फील्ड और इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड है वो क्या कर जाएगी, इंटरफेयर। और इंटरफेयर करने से क्या होगा, कुछ इरिटेशन जैसी आपको नॉइस प्रोड्यूस हो जाएगी। जैसे आपने पुराने ज़माने में रेडियो कभी यूज़ किया होगा तो रेडियो में क्या होता था, जैसे ही रेडियो में आपकी एक तार लगी होती थी, जैसे ही उस तार को आप इलेक्ट्रिसिटी के नज़दीक ले जाते थे तो आपको वहाँ पर थोड़ी सी जो है इरिटेशन वाली नॉइस सुनने को मिलती थी। तो ये जो नॉइस है वो किसके कारण होती है, क्रॉस टॉक। तो क्रॉस टॉक का मतलब है कि जो आपकी मैग्नेटिक फील्ड्स होगी इसकी वायर्स की, वो ओवरलैप कर जाती है, वो इंटरफेयर कर जाती है। इसीलिए जो Twisted pair केबल्स है आपको कैसी देखने को मिलती है, ट्विस्टेड। तो आपको क्रॉस टॉक यहाँ पर समझ आया होगा। नेक्स्ट देखते हैं इसके टाइप्स। Twisted pair दो टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट है शील्डेड Twisted pair, जिसको शॉर्ट में कहते हैं एस टी पी, और सेकंड है अनशील्डेड Twisted pair, जिसको कहते हैं यू टी पी। शॉर्ट में इसकी कई बार फुल फॉर्म भी पूछ लेते हैं, आपको एग्जाम में दिया होगा एस टी पी, तो आपको याद रखना है S T P stands for shielded twisted pair और U T P stands for unshielded twisted pair. तो ये दोनों आपको याद रखना है। सबसे पहले बात करते हैं शील्डेड Twisted pair की। नाम में ही क्या है, शील्ड। शील्ड मतलब प्रोटेक्शन, यानी कि जो यहाँ पर आपको वायर्स देखने को मिल रही है इसको हमने यहाँ पर प्रोटेक्ट कर दिया, इसको हमने एक शील्ड दे दी, यहाँ पर एक मेटेलिक शील्ड दे दी। तो मतलब कि जो वायर है इसको हमने यहाँ पर मेटल से कवर कर दिया। तो जब कवर कर दिया तो उसको हम क्या कहेंगे, शील्ड। नेक्स्ट समझते हैं अनशील्डेड, मतलब जो आपकी वायर्स है ये आपकी Twisted pair तो रहेगी, पर यहाँ पर जो है मेटेलिक बॉडी से हम इसको शील्ड नहीं करते। तो इन दोनों में फ़र्क क्या रहेगा, तो जब हम केबल को शील्ड कर देते हैं तो वहाँ पर जो क्रॉस टॉक है वो आपका कम हो जाता है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। और वहीं अगर अनशील्डेड की बात करें तो यहाँ पर क्रॉस टॉक कैसा रहेगा, ज़्यादा, तो वेरी हाई आपका क्रॉस टॉक रहता है। नेक्स्ट बात करते हैं कि जो शील्डेड Twisted pair है वो आपकी कहाँ कहाँ यूज़ होती है, ये आपको ध्यान में रखना है। मेनली जो है Twisted pair आपके टेलीकॉम इंडस्ट्रीज़ में यूज़ की जाती है, एयरपोर्ट्स में आपको देखने को मिल जाएगी। जब हम एरोस्पेस केबल असेंबल्स करते हैं तो वहाँ पर आपको देखने को मिलती है शील्डेड Twisted pair. वहीं अगर बात करें अनशील्डेड की तो यह आपको देखने को मिलेगी लेंस जो आपके ऑफिस हो सकती है या फिर घर पे जो आपके लेंस रहते हैं वहाँ पर आपको यूटीपी केबल देखने को मिलती है, ये आपको ध्यान में रखना है। और कहाँ पर यूज़ होती है, जो भी आपके नेटवर्क केबलिंग सिस्टम है वहाँ पर आपकी Twisted pair केबल्स यूज़ होती है।
नेक्स्ट MCQs को डिस्कस करते हैं। फर्स्ट है guided media is also known as. तो गाइडेड मीडिया को हम किस नाम से जानते हैं? बाउंडेड मीडिया या फिर वायर्ड मीडिया। तो राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question को डिस्कस करते हैं। Dash consist of two conductors twisted around each other. तो दो कंडक्टर्स कहाँ पर आपके ट्विस्ट करते हैं, कौन सी केबल में? Twisted pair. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. Next है question number three, the twisted pair cable in which metal casing improves the penetration of noise और क्रॉस टॉक is called. तो कौन सी केबल में जब हम मेटल की कास्टिंग करते हैं तो जो आपकी क्रॉस टॉक है और जो पेनिट्रेशन है नॉइस की वो आपकी इंप्रूव हो जाती है, मतलब बेटर हो जाती है। तो कौन सी केबल में होती है? Shielded twisted pair cable. तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है question number fourth, one of the benefits of encasing a twisted pair cable in a metallic foil covering is. तो क्या एडवांटेज हो जाता है जब आप किसी भी वायर को मेटालिक कवरिंग देंगे बाहर से, तो उससे क्या हो जाएगा, जो आपकी क्रॉस टॉक है वो रिड्यूस हो जाएगी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. Next हम डिस्कस करते हैं यूटीपी के MCQs को। तो फर्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं, यूटीपी स्टैंड्स फॉर। इस तरह के क्वेश्चन आपको ज़रूर देखने को मिलते हैं जो एब्रीवेशन से रिलेटेड होते हैं, तो इन पर भी आपको मेन फोकस रखना है। तो UTP stands for unshielded, unshielded twisted pair cable. Right answer हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं question number two, the most frequent used UTP connector is. तो ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको ध्यान में रखना है। तो मोस्ट फ्रीक्वेंट कौन सा कनेक्टर यूज़ किया जाता है यूटीपी में, उसका नाम है आर जे फोर्टी फाइव। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री को, UTP is popular in LAN technology due to its. तो यूटीपी को मोस्टली कहाँ पर यूज़ किया जाता है? लैन टेक्नोलॉजी में। तो किस कारण इसको यूज़ किया जाता है? क्योंकि ये जो है ज़्यादा फ्लेक्सिबल है और इसकी जो कॉस्ट है इंस्टॉल करने की वो भी बहुत कम होती है और ईजी टू इंस्टॉल है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को, UTP is commonly used in. तो यूटीपी आपको मोस्टली देखने को मिलेगा डीएसएल। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। आपको कमेंट सेक्शन में डीएसएल की फुल फॉर्म बतानी है, तो ये आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। नेक्स्ट बात करते हैं Co-axial cable की। ये भी आपका किस तरह का मीडिया है? गाइडेड मीडिया। इस पे भी हम फिजिकल मीडिया का यूज़ करेंगे। तो इसमें आपका जो मोस्ट पॉपुलर एग्जांपल है वो है, आप सभी ने अपने घर में केबल ज़रूर देखा होगा, जो केबल की वायर रहती थी जो टीवी में लगती थी आपकी, वो आपकी किसकी एग्जांपल है? Co-axial cable की। इस तरह की वो कुछ रहती थी। इसमें सबसे अंदर जो है आपका रहता था कंडक्टर, जो आपका कॉपर का बना होता था। इसके बाहर जो है एक प्रोटेक्टेड वाइट कलर की लेयर दी जाती थी। उसके बाद जो है एक फॉइल शील्ड से इसको कवर किया जाता था और उसके बाद लगी होती थी आपकी ब्रेडेड शील्ड, जिसको जो आपको ब्राउन कलर की देखने को मिलती थी। और उसके बाद बाहर से आपकी कवरिंग हुई होती थी प्लास्टिक की, जिसको हम आउटर जैकेट के नाम से जानते हैं। अब इसका जो बिगेस्ट एडवांटेज क्या है, इसकी जो फ्रिक्वेंसी है वो ज़्यादा है as compare to twisted pair cable. तो ये आपको ध्यान में रखना है।
नेक्स्ट पॉइंट है कि ये प्रिवेंट करती है from E M I. E M I मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस। Twisted pair के केस में क्या हो रहा था, इसमें जो है आपका जो इंटरफेरेंस है, जो क्रॉस टॉक है, वो ज़्यादा हो रहा था। क्यों हो रहा था? क्यों? क्योंकि इसमें जो बाहर से प्रोटेक्टेड लेयर्स है वो इतनी ज़्यादा नहीं थी। पर Co-axial cable के केस में क्या है, इसमें जो है ज़्यादा आउटर लेयर्स यहाँ पर दी गई है, तो इस कारण जो है इंटरफेरेंस जो होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक की वो यहाँ पर कम हो जाती है। Co-axial cable के भी दो टाइप्स है। फर्स्ट है बेसबैंड ट्रांसमिशन और सेकंड है ब्रॉडबैंड ट्रांसमिशन। इससे भी आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। आइए समझते हैं क्या इसमें डिफरेंस है। जो बेसबैंड ट्रांसमिशन होता है ये क्या करता है, ये सिंगल सिग्नल को ट्रांसमिट करता है विद हाई स्पीड, तो ये आपको ध्यान में रखना है। जो ब्रॉडबैंड होता है ये क्या करता है, मल्टीपल सिग्नल्स को साइमल्टेनियसली सेंड करता है, तो ये इसमें मेजर सा डिफरेंस है। सेकंड डिफरेंस क्या है, जो बेसबैंड है ये आपका बाई डायरेक्शनल होता है, यानी कि एक साथ आप यहाँ पे सेंड भी कर सकते हैं और एक साथ यहाँ पर आप रिसीव भी कर सकते हैं। पर ब्रॉडबैंड ट्रांसमिशन आपका यूनी डायरेक्शन होता है, मतलब आप सिर्फ रिसीव ही कर सकते हैं या फिर आप सेंड ही कर सकते हैं। तो नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट बात करते हैं कहाँ पर ये यूज़ किए जाते हैं। तो बेसबैंड यूज़ किया जाता है आपका जहाँ पर आप लैन यूज़ करते हैं, जैसे आप घर में लैन का यूज़ करते हैं या ऑफिस में यूज़ करते हैं, तो वहाँ पर आपका बेसबैंड ट्रांसमिशन रहता है। वहीं अगर बात करें ब्रॉडबैंड ट्रांसमिशन की, तो आपने केबल टीवी देखा होगा, तो यहाँ पर यूज़ किया जाता है broadband transmission. Next coaxial cable के MCQs को डिस्कस करते हैं। फर्स्ट है dash has a inner conductor and a outer conductor separated by insulation. कहाँ पर आपको इनर कंडक्टर भी देखने को मिलेगा और आउटर कंडक्टर भी देखने को मिलेगा, तो ये आपको देखने को मिलता है Co-axial cable में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है आपका question number two, B N C stands for. तो बी एन सी आपका क्या है, एक कनेक्टर है, तो इसकी फुल फॉर्म होती है बायोनेट नेटवर्क कनेक्टर, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है question number three, which of the following connectors doesn't come into coaxial cable connectors. तो कौन सा जो कनेक्टर है वो आपका Co-axial cable कनेक्टर के साथ नहीं आता, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, UTP. Next है question number fourth, B N C connectors is generally used in dash and dash topology. तो बी एन सी कनेक्टर आपके यूज होते हैं बस टोपोलॉजी में और स्टार टोपोलॉजी में, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देखते हैं ऑप्टिकल फाइबर को। ये जो transmission media है आज की डेट में मोस्ट पॉपुलर है। आप सभी के घर में जो है जियो फाइबर या फिर कोई और कंपनी का फाइबर ज़रूर लगा होगा। अभी तक हमने Twisted pair और Co-axial cable के बारे में देखा, तो यहाँ पर जो आपके सिग्नल्स यूज़ हो रहे थे वो हो रहे थे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, पर आपको ऑप्टिकल फाइबर में कैसे सिग्नल्स देखने को मिलेंगे, इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स। पर इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को ट्रांसड्यूसर जो होता है ये कन्वर्ट कर देता है इनटू लाइट। अभी हम लेटर में देखेंगे जब हम इसका प्रिंसिपल देखेंगे कि जो ऑप्टिकल फाइबर है वो टी I R principal पे काम करता है। तो कैसे काम करता है वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बस आपको इतना याद रखना है कि ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स पे काम करता है।
और इसका जो है, और आप यहाँ पर इमेज में देखिए किस तरह से इसकी जो कवरिंग रहती है, सबसे अंदर रहता है कोर। जो कोर है ये आपका लाइट प्रोड्यूस करता है और ये बना होता है आपका ग्लास से और प्लास्टिक से। इसके ऊपर जो है कवरिंग होती है क्लैडिंग, जो इसको कोर को बचाती है, और इसके ऊपर होती है कोटिंग। कोटिंग के बाद जो है आपके आउटर जैकेट और यहाँ पर इंसुलेटर्स यूज़ किए जाते हैं। आपके घर में अगर जियो फाइबर या किसी और कंपनी का फाइबर लगा होगा तो आपने इस टाइप की जो इमेज है वो ज़रूर देखी होगी। तो ये रहता है आपका ऑप्टिकल फाइबर। अब बात करते हैं कि जो आपका ऑप्टिकल फाइबर है ये कौन से प्रिंसिपल पे काम करता है, जहाँ पर आप, जहाँ से आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो इसका जो प्रिंसिपल है वो है आपका T I R, total internal reflection. ज़्यादा डीप में मैं नहीं जाऊँगा, टी I R के ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, पर अभी के लिए मैं आपको मोटे-मोटे तौर पर इसको समझा देता हूँ। देखो होता क्या है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन को समझने के लिए आपको पहले दो चीज़ें क्लियर होनी चाहिए, एक है रिफ्लेक्शन और एक है रिफ्रैक्शन। रिफ्लेक्शन क्या होता है, देखिए दो मीडियम होते हैं, एक होता है रेयरर मीडियम और एक होता है डेंसर मीडियम। डेंसर मतलब जहाँ पर आपकी डेंसिटी ज़्यादा है जिस मीडियम की, उसको डेंसर मीडियम कहते हैं। जैसे आपका यहाँ पर ले लो वाटर और यहाँ पर ले लो एयर, क्योंकि एयर की जो डेंसिटी है वो वाटर से कम होती है, तो इसका जो है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी कम होता है as compare to water. Water का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो ज़्यादा होता है एयर से। तो रिफ्लेक्शन समझते हैं, जैसे मान लो आपका एक मीडियम है, ये आपका एयर मीडियम है, यहाँ पर आपकी जो है रे आ रही है और रे जो होती है वो क्या करती है, जैसे ये टच करती है ये नॉर्मल यहाँ पर बना देती है। और रिफ्लेक्शन क्या होता है, जब आपकी जो रे है वो सेम मीडियम में बाउंस बैक हो जाए तो उस फिनोमिना को हम बोलते हैं रिफ्लेक्शन। तो जो यहाँ पर नॉर्मल के साथ एंगल बना इसको बोलते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस, और जो यहाँ पर रिफ्लेक्ट हुई लाइट इसको बोलते हैं एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। तो ये है आपका रिफ्लेक्शन। अब देखिए रिफ्रैक्शन क्या होता है, रिफ्रैक्शन में आपके दो मीडियम आते हैं, एक रेयरर और एक डेंसर। मान लो आपकी जो रे है वो आपकी कहाँ से आ रही है, रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम। तो यहाँ पर नॉर्मल ड्रॉ हुआ, ये आपका नॉर्मल हुआ। अब देखिए जब रेयरर से डेंसर जाती है तो आपकी टूवर्ड्स नॉर्मल आपकी रे जाती है इस तरह से। तो मतलब यहाँ पर दो मीडियम रहते हैं आपका रिफ्रैक्शन के केस में। तो ये हुआ आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये हो जाएगा आपका एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। तो मैं आपको समझाना क्या चाह रहा हूँ, टोटल इंटरनल रिफ्रैक्शन। तो टी आई आर होने के लिए क्या होता है, आपकी जो रे है वो डेंसर मीडियम से कहाँ जानी चाहिए, रेयरर मीडियम। तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कब होगा, मान लो यहाँ से आपकी रे आ रही है, तो जब भी आपकी रे डेंसर से रेयरर जाती है तो ये अवे जाती है आपकी नॉर्मल से। तो मान लो यहाँ पर है आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस और यहाँ पर नॉर्मल के साथ आपका बन गया एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, ठीक है। अब देखो होता क्या है, जैसे जैसे आप एंगल ऑफ इंसिडेंस को बढ़ाते जाएंगे, मान लो मैं यहाँ पर एंगल ऑफ इंसिडेंस को बढ़ा रहा हूँ और बढ़ाते बढ़ाते एक स्टेज ऐसी आएगी कि जो आपकी रिफ्रैक्शन वाली रे है वो 90 डिग्री बना देगी विद नॉर्मल। मान लो यहाँ था आपका क्या है, एंगल ऑफ इंसिडेंस। जब हमने एंगल ऑफ इंसिडेंस को बढ़ा दिया तो आपका जो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है वो आपका 90 डिग्री हो गया विद नॉर्मल। तो इस केस में जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है इसको एंगल ऑफ इंसिडेंस किसके इक्वल आ जाता है आपका क्रिटिकल एंगल।
तो इंसिडेंस एंगल को क्रिटिकल एंगल हम कब बोलते हैं? जब आपका जो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है वो नॉर्मल के साथ 90 डिग्री बनाए। तो अब क्या होगा, एक केस ऐसा हो जाएगा कि एंगल ऑफ इंसिडेंस को आप जितना ज़्यादा बनाएंगे तो आपकी जो रे है वो सेम मीडियम में रिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो ये वाला जो केस होता है जब आपका सेम मीडियम में रिफ्लेक्ट हो जाए, देखो अब मैं यहाँ पे वर्ड बोल रहा हूँ रिफ्लेक्ट, अभी तक मैं बोल रहा था रिफ्रैक्ट, अब बोल रहा हूँ मैं रिफ्लेक्ट। क्यों? क्योंकि आपका सेम मीडियम, क्योंकि डेंसर मीडियम लेके हम चले थे, तो डेंसर मीडियम से डेंसर मीडियम में ही आपका एंगल ऑफ जो रिफ्लेक्शन है वो बना है। तो एंगल ऑफ आई को इंक्रीज़ करने से एक स्टेज ऐसी आई कि आपकी जो रे है वो सेम मीडियम में रिफ्लेक्ट होगी, तो इसको हम क्या कहते हैं, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। तो उम्मीद करता हूँ आपको थोड़ा बहुत समझ आया होगा, बाकी डिटेल में इसको मैं आपको अलग से कराऊंगा, जिसे आप इस इमेज पे देख पा रहे हैं।
यहाँ पर हम इंसिडेंट रे लेके चल रहे हैं, यहाँ पर मीडियम है वाटर और यहाँ पर मीडियम है एयर। तो यहाँ पर आपकी इंसिडेंट रे आ रही है और यहाँ पर नॉर्मल के साथ ये रिफ्लेक्ट हो जा रही है, ठीक है। पर एक स्टेज ऐसी आई जब हमने एंगल ऑफ इंसिडेंस को इंक्रीज कर दिया यहाँ पर, तो एंगल ऑफ इंसिडेंस को इंक्रीज करने से आपकी जो रे है वो 90 डिग्री बना रही है अब
नॉर्मल के साथ। तो ये वाली जो कंडीशन होती है यहाँ पर हम एंगल ऑफ इंसिडेंस को बोलते हैं क्रिटिकल एंगल। तो ये आपको समझ आया। अब बढ़ाते बढ़ाते जब हमने क्रिटिकल एंगल को इतना बढ़ा दिया कि आपकी जो रे है अब बाउंस बैक हो जाएगी सेम मीडियम में, तो इसको हम बोलते हैं total internal reflection. Next MCQs को डिस्कस करते हैं ऑप्टिकल फाइबर के। फर्स्ट है the core of optical fibre is, तो कोर बना होता है आपका ग्लास और प्लास्टिक से, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है question number 2, there is no reflection until the angle of incidence is greater than the dash angle. तो कब तक आपकी रिफ्लेक्शन पॉसिबल नहीं होती? जब तक एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है वो ज़्यादा ना हो जाए एंगल ऑफ क्रिटिकल से। तो ये आपकी कंडीशन होनी चाहिए, तभी आपका टी आई आर पॉसिबल होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है question number 3, when the angle of dash is 90 degree and the angle of dash is equal to the critical angle. तो मैंने आपको क्या बताया, जब एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन आपका कितना होना चाहिए 90 डिग्री, देन हम क्या कहते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस किसके इक्वल हो जाता है, क्रिटिकल एंगल। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट के केस में हो जाएगा एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन और सेकंड के केस में क्या हो जाएगा एंगल ऑफ इंसिडेंस। तो राइट आंसर है option number B. Next question number 4, when a light beam is reflected back into the medium the angle of dash equals to the angle of dash. तो लाइट बीम रिफ्लेक्ट बैक कब हो जाती है मीडियम में, जब एंगल ऑफ इंसिडेंस इक्वल हो जाता है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है question number 5, dash cable is not susceptible to most noise that is electrical in nature. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number D, fibre optic. Next है question number 6, for refraction occur the dash must be the lower density than the dash. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है question number 7, the dash surrounds the Dash in a fibre optic cable. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D, cladding surround करती है कोर को इन फाइबर ऑप्टिक्स। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट को, the transmission of a signal through fibre optic cable is most affected by. तो ऑप्टिकल फाइबर केबल में सिग्नल के ट्रांसमिशन को कौन ज़्यादा इफेक्ट करता है? एक्सटर्नल लाइट। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इस वीडियो लेक्चर में हमने गाइडेड मीडिया को डिस्कस किया। अगर आपको वीडियो लेक्चर अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल then bye bye.